Hello and welcome friends, कैसे हैं आप सब? I hope all are fine. So friends, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और जानते हैं इस वायरल ट्रेंड को आप कैसे फॉलो करेंगे। तो इस वीडियो को बनाने के लिए हम वी एन एप्लीकेशन का यूज़ करेंगे, जो कि इजीली आपको प्ले स्टोर पर मिल जाता है। सबसे पहले आपको इंस्टॉल कर लेना है। जब आप ओपन करते हैं इस तरह का इंटरफेस आपको मिलता है। इस वीडियो को बनाने के लिए हमें सेवन फ़ोटोज़ की ज़रूरत है एंड फ़ोटोज़ इंपोर्ट करने के लिए आपको यहाँ प्लस आइकन पे क्लिक करना है एंड न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करके आपको अपनी फ़ोन लाइब्रेरी से सेवन फ़ोटोज़ इंपोर्ट कर लेने हैं। तो इस तरह से गाइज आपको यहाँ पर सेवन फ़ोटोज़ इंपोर्ट करने हैं। एंड में आपको वी एन का डिफ़ॉल्ट क्लिप मिलता है, इसको आपको डिलीट कर लेना है। देन आप यहाँ से रेशियो सेलेक्ट करेंगे, ड्रॉप डाउन पे क्लिक करके 9.16 की रेशियो आपको सेलेक्ट करनी है। ओके, देन आफ्टर यहाँ पर हम म्यूज़िक ऐड करेंगे। म्यूज़िक के लिए इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। टेलीग्राम से रील वीडियो डाउनलोड करना है। देन वीडियो से हम यहाँ पर ऑडियो एक्सट्रैक्ट करेंगे, यानी कि म्यूज़िक एक्सट्रैक्ट करेंगे। जब आपका वीडियो डाउनलोड हो जाता है देन आपको यहाँ से म्यूज़िक एक्सट्रैक्ट करने के लिए प्लस आइकन पे क्लिक करना है एंड म्यूज़िक पे क्लिक करेंगे। देन प्लस पे क्लिक करके आपको एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियो कर लेना है। देन वो वीडियो आप यहाँ से ले लें जो आपने टेलीग्राम से डाउनलोड किया होगा एंड यहाँ से आपको ओके कर लेना है। ओके, देन यहाँ से आप चूज के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ से आपको डन कर लेना है। दोस्तों हमें म्यूज़िक के साथ अपनी फ़ोटोज़ को सिंक करना है। सिंक करने के लिए हमें ट्रिमिंग करनी होगी, बट ट्रिमिंग करने से पहले हमें क्या करना है, फ़ोटोज़ को टू टू पार्ट में डिवाइड करना है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, आपका जो फर्स्ट फ़ोटो है उसको यहाँ से स्प्लिट का ऑप्शन आपको मिलेगा, यहाँ पर स्प्लिट कर लेंगे एंड इसके टू पार्ट हो गए। उसके बाद आपको सेकंड फ़ोटो में भी ऐसा ही करना है, यहाँ पर स्प्लिट करेंगे, टू पार्ट हो गए एंड सारे फ़ोटो को आपको स्प्लिट कर लेना है एंड टू पार्ट में डिवाइड कर लेना है। तो मैं कर लेती हूँ फटाफट से। ओके, इस तरह से आपको डिवाइड करना है। अब गैस हम क्या करेंगे, ये जो फ़ोटोज़ हैं उनको हमें म्यूज़िक के साथ सिंक करना है। सिंक करने के लिए हमें फ़ोटोज़ की ट्रिमिंग करनी होगी एंड ट्रिमिंग करने के लिए हमें साउंड सुनना होगा। साउंड मैं आपको सुना नहीं सकती, सो साउंड सुनते हुए मैं ट्रिमिंग कर लेती हूँ। देन आफ्टर आपको ड्यूरेशन बताऊँगी कि आपको फ़ोटोज़ की ड्यूरेशंस क्या-क्या रखनी है। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको कहा था कि हमने अपने सेवन फ़ोटोज़ को फोर्टीन फ़ोटोज़ में कन्वर्ट करना है, यानी कि सारे फ़ोटोज़ को डुप्लीकेट करना है, जो कि सेवन बनकर हो जाते हैं फोर्टीन।
फोर्टीन की मैं ट्रिमिंग कर चुकी हूँ। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपके फोर्टीन फ़ोटोज़ की ड्यूरेशन क्या क्या आएगी। तो आप नोट कर लीजिए, आपका जो first photo and second photo है दोनों की सेम ड्यूरेशन आएगी zero point five zero second, okay, दोनों की। एंड उसके बाद फिर से दो फ़ोटो की सेम आएगी zero point four five second, okay. उसके बाद फिर से दो की सेम आएगी zero point four zero second. अब उसके बाद आपको फोर फ़ोटोज़ की सेम ड्यूरेशन रखनी है zero point five zero second, okay. उसके बाद बारी आती है टू फ़ोटोज़ की, जिसमें आपको अलग अलग रखनी है। फर्स्ट की zero point four three second, second की zero point four seven second. उसके बाद हमारे लास्ट के दो फ़ोटो आते हैं, उनकी ड्यूरेशन आप रखेंगे zero point six five second, okay. तो आपको ध्यान से ड्यूरेशन को सुन लेना है, समझ लेना है कि मैंने आपको ड्यूरेशन किस तरीके से बताई है। अब दोस्तों बारी आती है कि हमें वो फ़िल्टर कैसे अप्लाई करना है जो कि आपने प्रीव्यू के वीडियो में देखा है, रील वीडियो आपने देखा होगा, तो किस तरह से हम उस तरह का वीडियो बना सकते हैं। तो इसके लिए मैं आपको एक फ़ोटो के लिए एग्जांपल दूंगी कि आपको किस तरह से ऐसा वीडियो बनाना है। उसके बाद आपको अगेन वही प्रोसेस रिपीट करते रहना है। इसके लिए आपको क्या करना है, अपने फर्स्ट फ़ोटो में आपको फ़िल्टर अप्लाई करना है। यहाँ आपको ऑप्शन मिलता है फ़िल्टर का, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। यहाँ से आपको स्वाइप राइट करना है। ऑप्शन मिलता है आपको फॉग का, आपको फॉग के ऊपर क्लिक करना है, ओके। यहाँ पर दोस्तों आपको स्वाइप राइट करना है। स्वाइप राइट करके आपको यहाँ पर फ़िल्टर मिलता है पी सेवन वाला, तो आपको पी सेवन पर क्लिक करना है एंड यहाँ से डन कर लेना है। अब आप क्या करेंगे, आपका फर्स्ट फ़ोटो जो आपने फ़िल्टर अप्लाई किया है पी सेवन वाला, उसका डुप्लीकेट फ़ोटो आपको वैसे ही रखना है जैसे कि ओरिजिनल था। उसके बाद थर्ड फ़ोटो पे आएंगे और इस पर भी आपको पी सेवन वाला फ़िल्टर अप्लाई करना है। इसी तरह से आपको एक फ़ोटो में पी सेवन करना है, एक को ओरिजिनल रखना है। इसी तरह की प्रोसेस आपको सेम करनी है। तो चलिए फटाफट से मैं जो पी सेवन वाला फ़िल्टर है सब में अप्लाई कर लेती हूँ। सो दोस्तों मैं सारे फ़ोटोज़ में पी सेवन वाला जो फ़िल्टर है अप्लाई कर चुकी हूँ। अब मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखाती हूँ कि हमारा वीडियो बनकर कैसे तैयार हुआ है। कुछ भी नहीं करना, बहुत आसान है ये वीडियो बनाना। बस आपको सेवन फ़ोटोज़ यहाँ पर इंपोर्ट करने होते हैं, उनके डुप्लीकेट करने हैं, म्यूज़िक ऐड करना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा। एंड एक एक फ़ोटो में आपको पी सेवन वाला जो फॉग फ़िल्टर है उसको आपको अप्लाई करना है, ओके, जिसको आप ब्लैक एंड वाइट भी बोल सकते हैं। तो एक बार प्ले करके देख लेते हैं। ओके, तो ये हमारा वीडियो बनकर तैयार हुआ है। अब आप सेव कर सकते हैं। सेव करने के लिए आपको यहाँ एक्सपोर्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ से आप डन कर लेंगे।
अब दोस्तों आपको यहाँ सेव टू एल्बम के ऊपर क्लिक करना है एंड वीडियो आपका सेव हो गया। तो कैसा लगा है दोस्तों आपको ये वीडियो? अगर पसंद आया है, समझ आया है तो आप एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा। एंड अगर आप चाहते हैं इसी तरह की ट्रेंडिंग वायरल रील्स से रिलेटेड आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहे मेरे चैनल के थ्रू, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे इंटरेस्टिंग से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.